तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा पशुओं के मक्खी मच्छर भगाने का तरीका। तो दोस्तों, ये बिल्कुल देसी तरीका है, घरेलू तरीका है और सारा सामान आपको फ्री के जैसे मिल जाएगा, बिल्कुल फ्री के जैसा तरीका है। क्योंकि दोस्तों, ये जो पशुओं में मक्खी मच्छरों की समस्या है, इसको आप बिल्कुल भी हल्के में न ले। ये बहुत ही भयानक समस्या है, इससे पशुओं की मौत भी हो जाती है। तो वो मौत कैसे होती है वो भी आगे चलकर बताऊंगा, लेकिन आप चिंता न करें, शीशपाल मलिक है तो don't worry, tension नहीं लेने का। पशुओं की हर समस्या, हर बीमारी का इलाज अपने पास है। तो जो ये पशुओं की मक्खी मच्छर की समस्या है, इससे दोस्तों दूध भी कम हो जाता है, क्योंकि मक्खी मच्छर पशुओं को सताते रहते हैं तो उनको ना तो दिन में चैन होता है, ना रात को उनकी नींद पूरी होती है, तो फिर दूध तो उनका सूखना लाजमी है। तो दोस्तों, इस समस्या को आप अपने घर में जो कुछ चीज़ें मौजूद है उनका इस्तेमाल करके इस समस्या को मिटा सकते हैं और अपने पशुओं का दूध बढ़ा सकते हैं। तो वो कौन-कौन सी चीज़ें हैं, वो कैसे आपने अपने पशुओं को देनी है, कितने दिन देनी है, वो सब कंप्लीट जानकारी आज आपको इस वीडियो में दूंगा। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शीशपाल मलिक और आप देख रहे हैं आप सबका पसंदीदा YouTube channel today farming zone. तो स्वागत है दोस्तों आप सभी का। और दोस्तों, डेयरी फार्मिंग व पशुपालन की रोज़ाना की ताज़ा जानकारी भरी वीडियो देखते रहने के लिए जिन मेरे भाइयों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बाजू में जो घंटी का बटन है उसको भी दबाकर ऑल पर सेट कर लें।
ਨਮਸਕਾਰ, ਰਾਮ ਰਾਮ ਸਾਰੇ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਆਪਣੇ ਭਾਈ ਦਾ ਚੈਨਲ ਕੋ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੀਏ ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਆਪਾਂ ਹੌਸਲਾ ਵਧਾਈ ਕਰੀਏ। ਸਰਸਵਤੀ ਡੇਅਰੀ ਫਾਰਮ ਤੋਂ ਪਵਿੱਤਰ ਤੇ ਲੰਬੜਦਾਰ ਅਸੀਂ ਬਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਸਾਰੇ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ।
और दोस्तों, अगर आप फेसबुक पर हमारी ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक को फॉलो कर लीजिए, साथ ही हमारे Facebook page today farming zone को भी फॉलो कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, मक्खी मच्छर भगाने का क्या तरीका है वो भी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन जैसा कि मैंने वीडियो की शुरुआत में बताया कि इस समस्या को आप हल्के में न लें, ये बहुत ही भयानक समस्या है, इससे पशुओं की मौत भी हो जाती है। मौत कैसे होती है दोस्तों, तो आपने एक वो बड़ी मक्खी देखी होगी जिसको डांस मक्खी बोलते हैं। तो ये जो मक्खी पशुओं को काटती है तो एक पशु से दूसरे पशु में उसकी बीमारियां फैलाती है। साथ ही दोस्तों, ये मक्खी एक ऐसा वायरस, एक ऐसा बैक्टीरिया पैदा करती है अपनी लार में, जिससे पशु को सर्रा रोग हो जाता है। सर्रा रोग अगर आप नहीं जानते हैं तो आप उसके बारे में पढ़ सकते हैं। ये सर्रा रोग इतना भयानक होता है दोस्तों कि उससे पशु की मौत हो जाती है अगर समय पर उसका इलाज न किया जाए। और दोस्तों उसका इलाज भी इतना आसान नहीं है, छोटे मोटे डॉक्टर उसका इलाज कर ही नहीं सकते। बहुत ही काबिल, बहुत ही एक्सपीरियंस वाला डॉक्टर ही सर्रा का इलाज कर सकता है, क्योंकि दोस्तों अगर उसमें थोड़ा सा भी डोज कम ज़्यादा हो गया या थोड़ी सी भी दवाई कुछ ऐसी वैसी हो गई तो पशु की मौत वैसे भी हो जाती है। तो बहुत ही भयानक समस्या है पशुओं में मक्खी मच्छरों की दोस्तों, और उससे दूध जो सूखता है वो अलग बात है। तो दोस्तों जो ये सर्रा रोग होता है, इसमें जो वो बैक्टीरिया होता है जो सर्रा मक्खी से फैलता है, वो क्या करता है, वो रात को पशु के शरीर से निकलता है और पशु के शरीर में जितना भी ग्लूकोज होता है उसको खा लेता है, उसको चूस लेता है। तो पशु में ग्लूकोज की कमी हो जाती है, जिस कारण से पशु की मौत हो जाती है। तो एक सिंपल सा इसका उपाय ये है कि आप अपने पशु को अगर सर्रा रोग हो जाता है तो उसको कुछ भी ना कर सके तो थोड़ी सी चीनी एक किलो पानी में एक पाव चीनी घोलकर पिला दे, उससे भी काफ़ी राहत मिल जाती है। तो ये एक बोनस टिप्स मैंने आपको दे दी है सर्रा के बारे में। अब दोस्तों बात करते हैं मक्खी मच्छर भगाने का क्या इलाज है, तो वो भी बहुत ही आसान है। तो दोस्तों उसके लिए आपने क्या करना है, आपने सबसे पहले आपके गांव में, आपके पड़ोस में एक नीम का पेड़ देखा होगा। तो ये नीम के पेड़ के दोस्तों हमारे लाइफ में और पशुओं में बहुत सारे फ़ायदे हैं, लेकिन वो सारे फ़ायदे मैं इस वीडियो में नहीं गिनाऊंगा, सिर्फ मक्खी मच्छर भगाने का जो उपाय है वो बताऊंगा। तो दोस्तों उसके लिए आपने 500 ग्राम नीम की पत्तियां लेनी है। अगर दोस्तों आपके पशुओं की संख्या ज़्यादा है तो आप ज़्यादा पत्तियां ले सकते हैं, संख्या कम है तो उसके हिसाब से कम भी ले सकते हैं। तो नॉर्मली आपने आधा किलो यानी कि 500 ग्राम नीम की पत्तियां लेनी है। अब क्या करना, आपने एक पतीले में या एक डेगची वगैरह में बड़े जो बर्तन है आपके पास उसमें दो लीटर पानी आपने चूल्हे पर उबालना है और उसमें उसी समय आपने वो नीम की पत्तियां डाल देनी है। तो उसी समय दोस्तों आपने एक कपूर की टिक्की लेनी है, कपूर की गोली लेनी है जो हम कपड़ों में रखते हैं। कपड़ों में जो शिकारी वगैरह होते हैं, जो कीड़े लग जाते हैं, उनको बचाने के लिए कपड़ों में कपूर की दवाई रखते हैं हम, वो हमने एक टिक्की लेनी है।
तो उसको हमने कूट कर ये जो पानी उबाल रहे हैं जिसमें नीम की पत्तियां उबल रही है उसी में हमने मिला देना है। तो दोस्तों ये पानी हमने लगातार काफ़ी समय तक उबालते रहना है और जब तक उबालते रहना है जब तक वो पानी घटकर आधा न रह जाए। तो दोस्तों जब वो पानी आधा रह जाए तो उसको छान लीजिए किसी कपड़े से या छलनी से और उसको एक स्प्रे में भर लीजिए, स्प्रे बोतल जो होती है उसमें भर लीजिए। तो ये दोस्तों अब आपने कैसे अपने पशुओं को लगाना है, तो इसको लगाने का तरीका भी बहुत ही आसान है। जब भी आप अपने पशु को नहलाते हैं, नहलाने के बाद ये आपने लगाना है। दोस्तों आप नहलाते हैं पशु को तो नहलाने के बाद थोड़ा उसका पानी सूखने दीजिए और फिर आप उस पर ये जो हमने लिक्विड बनाया है नीम के पत्तों का और कपूर की गोली का, उसको ठंडा करके दोस्तों ये याद रखना गर्म मत मार देना, ठंडा करके स्प्रे करना है। तो आपने ये नहलाने के बाद अपने पशुओं में स्प्रे कर देना है जितने भी पशु आपके हैं। तो अगर वही बात है ज़्यादा है तो आपने ये नीम की पत्तियाँ ज़्यादा लेनी है, कम है तो कम लेनी है। कपूर की गोली भी आप उसी के हिसाब से ले सकते हैं। तो ये जो मैंने बताया है आधा किलो, ये चार पांच पशुओं में आराम से लग जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से अगर आपके पशुओं के मच्छर करीब नहीं आएंगे तो उनकी नींद पूरी होगी, उनको चैन आएगा और चैन आएगा, नींद पूरी होगी तो वो अच्छा खाएंगे, अच्छा पिएंगे और उनका दूध आसानी से बढ़ जाएगा। जो घटा है वो भी पूरा होगा और उससे कुछ ज़्यादा ही बढ़कर मिलेगा। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। आगे आप पशुओं की कौन सी समस्या पर, कौन सी बीमारी पर वीडियो चाहते हैं उसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें। जिस भी पशुओं की समस्या पर या बीमारी पर ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट आएंगे उसी पर अगली वीडियो बना दूंगा, उसकी पूरी जानकारी दूंगा, उसका पूरा इलाज बताऊंगा, हंड्रेड परसेंट इलाज बताऊंगा। तो जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करते जाइए, बाजू में जो घंटी का बटन है उसको भी दबाकर ऑल पर सेट करते जाइए। तो दोस्तों नमस्कार।